सो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल bigjosh में। तो साथियों उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो यूपी स्पेशल की आज की इस क्लास में हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश की जनजातियां। तो साथियों आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं उत्तर प्रदेश की जनजातियों से संबंधित अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि आने वाली आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है। साथ ही इस वीडियो में दिए गए सभी प्रश्न गत वर्षों में आयोजित परीक्षाओं में कई बार पूछे जा चुके हैं। तो ये वीडियो आप सभी के लिए आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए देखते हैं, जैसे हमारा पहला क्वेश्चन है, सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला कौन है? आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला कौन सा है। देखिए पीसीएस प्री 2010 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, जो कि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हमारा ऑप्शन ए है मिर्जापुर, सोनभद्र, लखीमपुर खीरी, बिजनौर। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सोनभद्र। सोनभद्र में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला है। अगर बात करें संपूर्ण उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजातियां पाई जाती हैं तो उनकी संख्या है तीन लाख पचासी हजार अट्ठारह। संपूर्ण उत्तर प्रदेश में तीन लाख पचासी हजार अट्ठारह अनुसूचित जनजातियां हैं। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन है? आपको बताना है कि सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है। बागपत, बरेली, आजमगढ़, मऊ। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बागपत। बागपत जो है कि सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उनमें सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है। पीसीएस मुख्य परीक्षा 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए है थारू, भुइया, चेरो, बैगा। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, थारू। थारू जो है कि सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। अगर बात करें तो ये तो थारू जनजाति होती है, ये हिंदू धर्म को मानते हैं एवं ये तराई जिलों में पाए जाते हैं, जैसे कि महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
निम्न में कौन सही सुमेलित है? आपको बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पीसीएस में 2004 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है भोक्सा बिजनौर, भोक्सा जिसे हम बुक्सा भी कहते हैं, तो आप भोक्सा कहिए या फिर बुक्सा कहिए। खरवार ललितपुर, थारू बाराबंकी, बैगा बहराइच। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बुक्सा, जो कि बिजनौर में पाए जाते हैं। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केंद्र सरकार द्वारा प्रदेश की 10 नई जनजातियों को कब सूचीबद्ध किया गया? ऑप्शन ए है 2001, 2002, 2003, 2004। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। 2003 में केंद्र सरकार द्वारा 10 नई जनजातियों को सूचीबद्ध किया गया, जिसमें हमारी अनुसूचित जनजातियां हैं गोंड, खरवार, सहरिया, परहिया, बैगा, पंखा, अगरिया, पटारी, चेरी एवं भुइयां। इन दसों जनजातियों को केंद्र सरकार द्वारा 2003 में 10 नई जनजातियों में सूचीबद्ध किया गया। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। परहिया जनजाति निवास करती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पीसीएस में 2011 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है सोनभद्र में, बहराइच में, पीलीभीत में, ललितपुर में। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, सोनभद्र में। परहिया जनजाति जो कि सोनभद्र में निवास करती है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन है? आपको बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है सोनभद्र, मिर्जापुर, लखीमपुर खीरी एवं गोरखपुर। तो सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला ऑप्शन ए हो जाएगा, सोनभद्र। सोनभद्र जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां पाई जाती हैं। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थारू समाज में पहले निम्न में से किस प्रकार की परिवार पाया जाता था? ऑप्शन ए है पितृसत्तात्मक, उभयसत्तात्मक, मातृसत्तात्मक, मातृपितृसत्तात्मक। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मातृसत्तात्मक। थारू समाज में पहले जो है कि मातृसत्तात्मक प्रकार का परिवार पाया जाता था। देखिए आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगरिया जनजाति निवास करती है। देखिए पीसीएस मुख्य परीक्षा 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है सोनभद्र, गाजीपुर, मिर्जापुर, गाजियाबाद। तो अगरिया जनजाति जो है कि सोनभद्र जिले में निवास करती है। तुम्हारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
कर्मा किसका लोक नृत्य है? आपको बताना है जो कर्मा लोक नृत्य है किसका है। पीसीएस मेन 2005 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। थारू जनजाति का है, बुक्सा, खरवार, बैगा। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, खरवार। कर्मा लोक नृत्य जो है कि खरवार जनजाति का है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से प्रदेश की किस जनजाति में बिरादरी पंचायत पाई जाती है? ऑप्शन ए है बुक्सा, थारू, परहिया, खरवार। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पीसीएस मुख्य परीक्षा 2015 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बुक्सा। बुक्सा जनजाति में बिरादरी पंचायती पाई जाती है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सी जनजाति सर्वाधिक जनसंख्या वाली है? देखिए आप लोगों को ये शायद क्वेश्चन याद हो गया होगा, पीसीएस मेन 2007 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो इस, तो इसमें हमारा ऑप्शन ए है सहरिया, अगरिया, थारू, पटारी। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, थारू जनजाति। थारू जनजाति सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है जो कि सोनभद्र जिले में पाई जाती है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और शायद आप सभी लोगों को पता होगा। UP PCS SPL pre 2008 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है बनरावत, थारू, सहारिया, धुरिया। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, थारू जनजाति, जो कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति बिजनौर जिले में निवास करती है? आपको बताना है। आपको एक ट्रिक भी बताए थे, शायद आप लोगों को याद होगा। ऑप्शन ए है वैगा, खरवार, बुक्सा, थारू। देखिए पीसीएस मुख्य परीक्षा 2010 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बुक्सा। बुक्सा अनुसूचित जनजाति जो कि बिजनौर जिले में निवास करती है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न जनपदों में से बोक्सा जनजाति कहाँ पाई जाती है? पीसी, UP पीसीएस मेन 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है बिजनौर और आगरा में, बहराइच और लखीमपुर खीरी में, मिर्जापुर और सोनभद्र में, ललितपुर और जालौन में। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बिजनौर और आगरा में। बिजनौर और आगरा में भोक्सा जनजाति पाई जाती है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। देखिए ये क्वेश्चन कई बार पूछ चुका है, लोअर पीसीएस मुख्य परीक्षा 2015 में पूछा हुआ क्वेश्चन है।
ऑप्शन ए है थारू, बुक्शा, बैगा, अगरिया। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, थारू। थारू जो कि उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगारिया, बैगा तथा भुइया अनुसूचित जनजातियां मुख्यतः निवास करती हैं, बताना है। देखिए एस डी आई 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए है जालौन, ललितपुर, अंबेडकर नगर, सोनभद्र। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सोनभद्र। सोनभद्र जिले में अगरिया, बैगा तथा भुइया अनुसूचित जनजातियां मुख्यतः निवास करती हैं। बढ़ते अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हाल ही में पूछा गया क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी जनजातियां उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में नहीं पाई जाती हैं? देखिए UP R O A R O mains exam 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है और हाल ही में एक या दो महीने बाद आप लोगों का आर ओ ए आर ओ का एग्जाम फिर से होने वाला है। तो आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए है चेरो, गोंड, खरवार, सहरिया। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सहरिया। सहरिया जनजाति उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में नहीं पाई जाती है। बाकी ये चेरी, गोंड, खरवार ये सभी जनजातियां वाराणसी जिले में कम ही मात्रा में पाई जाती हैं, लेकिन पाई जाती हैं। लेकिन ये सहरिया जनजाति ये बिल्कुल नहीं पाई जाती है। तो, तो I hope आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने साथियों को यूपी स्पेशल की ये क्लास जरूर शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नए क्लास में यूपी स्पेशल की एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।